नर्माना से एक और खबर है, हाथसे का शिकार हुई स्कूल वेन एक बच्चे को आपको बता रहे हैं मामुली चोटाई है, सुंदर पुरा गाउं के पास यहाथसा हुआ वेन में कुल बारा बच्चे सवार थे तो यह बड़ी खबर आपको बतारे देखे, तस्वीर आ चुकी है तस्वीर आद देखे, हाथसे का शिकार हुई है, स्कूल वेन स्कूल जाते वक्त यह बड़ा आथसा देखने को बिला था आपको जान करें देने, जैसे यह आथसा हुआ, सूचना पॉलिस को दी गई थी, पॉलिस की टीम मौके पर पहुची और उसके बाद मामला फिलाल आपको बताने की कारवाईयां पर की गई है तो इस वक्त की यह बड़ी जानकारी है, आपको बताते चलें हाथसे का शिकार हुई है, स्कूल वेन नरवाना से यह बड़ी खबर है, हाथसे का स्कूल वेन शिकार हुई है तो बता दें आपको हाथ से कर शिकार हुई है स्कूल वेन ये तस्वीर आपको हम लगाता दिखा रहे है फिराल एक बच्चे को मामूली चोटा आई है बागी सभी बच्चे सुरक्षित बताए जा रहे है इस वेन में लगब बाग 12 बच्चे सवार थे जनकरी मिली है कि अचानक से आवरा पशू सामने आ गया था जिसको बचाने की चलते वेन हाथ से कर शिकार हो गई और पल्टी आपको बता रहे हैं कि इस हाथ से में फिलाल एक बच्चे को चोटा आई है तो वहीं बागी सभी बच्चे सुरक्षित हैं पूछना मिलते ही फिलाल पोलिस पहुच कही थी तो नर्वाना से ये बड़ी खबर है सुंदर पुरा गाउं के पास ये हाथ सा हुआ है तो एक बच्चे को मामूली चोटा आई है बागी सभी बच्चे जो हैं वो फिलाल सुरक्षित बताए जा रहे हैं तो बता दें आपको ये बड़ी जनकारी हास्ते का शिकार हुई है स्कूल वेन जनकारी आपको बता रहे है तो बता दें आपको कि वेन में को लगबग बारा बच्चे सवार बताए जा रहे हैं हावारा पशूर के सामने आने से ये बड़ा हाथसा हो गया था राजेश हमारे साजर चोकेट बिट देने के लिए राजेश इस तरीके से स्कूल वेन हास्ते कर शिकार हो गई है क्या कुछ पूरा गट्टक रहा है लगबग आठ वजे का मामला है नर्वाना के पास काम संदर पुरा है उसके पास ये जो नर्वाना स्कूल है किटेप प्ले स्कूल है मेलोडी उस स्कूल की वेन थी और ये अचानक आगे अचानक आवारा पसू आगया जिस कानचे आयने इंतरत होकर सड़क किनारे पल्ट गई और इसके अंदर लगब बारा बच्चे स्वार थे एक बच्चे को मामली सी चोटाई थी उसको परिजन हस्तान में ले जाकर इलाज कराया गया और उसे परिजन आप बच्चे को गायल बच्चे को अपने घर ले गए बाकी सब बच्चे सुरक्षी से है जी चलिए ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकरिया हमरे से सदा करने के लिए